कक्षा दूसरी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ तीन, आसमान गिरा, व्याख्यान संख्या दो। प्यारे बच्चों, आज हम पाठ तीन, आसमान गिरा से संबंधित अभ्यास कार्य को करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का कार्य। पाठ तीन, आसमान गिरा। अभ्यास कार्य। चलिए बेटा, पहले यहाँ दिए गए कुछ कठिन शब्दों को पढ़ते हैं। उच्चारण, हमें इनका उच्चारण करना है। पहला शब्द है नींद। क्या लिखा हुआ है? नींद। दूसरा है हाफना। दूसरा है हाफना। तीसरा शब्द है बेटा डील डॉल। डील डॉल। चौथा शब्द है दहाड़। चौथा शब्द है दहाड़। पांचवा शब्द है आसमान। पांचवा शब्द है आसमान। छठा शब्द है आवाज। छठा शब्द है आवाज। और सातवां शब्द है बेटा खरगोश। सातवां शब्द है खरगोश। अब चलिए पाठ की बात में सबसे पहले हम मौखिक प्रश्नों के बारे में जानते हैं। बेटा इन प्रश्नों को आपको नोटबुक में जब मैं कराऊंगी तो करना है, ठीक है? अभी आपको सिर्फ इनके उत्तर जानने हैं, आपको आना चाहिए। अभी इसमें आप लिखेंगे नहीं। क, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला देखिए, पेड़ के नीचे कौन सो रहा था? तो बेटा पेड़ के नीचे कौन सो रहा था? पेड़ के नीचे खरगोश सो रहा था। कौन सो रहा था? खरगोश सो रहा था। चलिए दूसरा देखते हैं, लोमड़ी ने किसे भागते हुए देखा? बताइए कि लोमड़ी ने किसे भागते हुए देखा? आप अपनी मम्मा को बता सकती हैं, लोमड़ी ने खरगोश को भागते हुए देखा। ठीक है। तीसरा देखिए, क्या गिर रहा था? तो बेटा इसका उत्तर है आसमान गिर रहा था, है ना। चौथा देखिए, यही है तेरा आसमान, यह किसने किससे कहा? तो बेटा इस बात को शेर ने खरगोश से कहा था कि यही है तेरा आसमान। तो इन मौखिक प्रश्नों के उत्तर को हमने जान लिया। चलिए अब लिखित कार्य को करते हैं।
किसने कहा, किससे कहा? पहला देखिए, बहन भागो, तुम भी भागो। तो यहाँ पूछा जा रहा है बेटा कि किसने किससे कहा? किसने कहा कि बहन भागो? और किससे कहा? तो खरगोश ने। यहाँ पे हम लिखेंगे किसने कहा? खरगोश ने कहा। यहाँ लिखेंगे बेटा खरगोश ने। और किससे कहा कि बहन भागो, तुम भी भागो? लोमड़ी से कहा। खरगोश ने लोमड़ी से कहा। ये देखिए लोमड़ी से। बहन भागो, तुम भी भागो। किसने कहा? खरगोश ने कहा। और किससे कहा? लोमड़ी से कहा। दूसरा देखिए, आसमान को किसने गिरते देखा? अब पहले आपको बताना है कि किसने इस बात को कहा। तो बेटा शेर ने। लिखेंगे, शेर ने आस, कहा था ना कि आसमान को किसने गिरते देखा और किससे कहा था? हाथी से। लिख देंगे यहाँ पर हाथी से। ये देखिए, हमारे दूसरे प्रश्न का भी उत्तर मिल गया कि आसमान को किसने गिरते देखा, किसने कहा? शेर ने कहा। और किससे कहा? हाथी से कहा। तीसरा देखिए, ठहरो, कहाँ भाग रहे हो? तो किसने कहा? बेटा शेर ने कहा कि ठहरो, कहाँ भाग रहे हो? शेर ने। और किससे कहा था बताइए? खरगोश से कहा। यहाँ लिख देंगे खरगोश। खरगोश से कहा कि ठहरो, कहाँ भाग रहे हो? तो इस प्रकार से देखिए बेटा, हमने ख में दिए गए पहले, दूसरे और तीसरे प्रश्न के उत्तर को जान लिया कि बहन भागो, तुम भी भागो, किसने कहा? खरगोश ने कहा। और किससे कहा? लोमड़ी से कहा। दूसरा देखिए, आसमान को किसने गिरते देखा? किसने कहा? शेर ने कहा। और किससे कहा? हाथी से कहा। तीसरा देखिए, ठहरो, कहाँ भाग रहे हो? किसने कहा? शेर ने कहा। और किससे कहा? खरगोश से कहा। तो इस प्रकार से ये प्रश्न हमारा पूरा हो गया।
ग देखिए, सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। पहला देखिए, आसमान गिर रहा है। सबसे पहले किसने कहा? खरगोश ने, भालू ने या हाथी ने? तो बेटा आसमान गिर रहा है, सबसे पहले किसने कहा था? खरगोश ने कहा था और इस पे हम सही का निशान लगा देंगे। दूसरा देखिए, शेर से किसने कहा कि आसमान गिर रहा है? लोमड़ी ने, हाथी ने या खरगोश ने? तो बताना है हमें कि शेर से किसने कहा कि आसमान गिर रहा है? तो इसका उत्तर है हाथी ने कहा शेर से कि आसमान गिर रहा है। तीसरा देखते हैं, शेर ने डांटते हुए कहा, यही है तेरा आसमान। दोनों ही या ठहरो, कहाँ भाग रहे हो? आपको बताना है कि शेर ने डांटते हुए क्या कहा था। देखिए, शेर ने ये भी कहा था कि यही है तेरा आसमान, और शेर ने ये भी कहा था ना कि ठहरो, कहाँ भाग रहे हो। तो इसका मतलब है दोनों ही बातें शेर ने कही थी, इसलिए हम नंबर टू पर सही का निशान लगा देंगे। तो देखिए बेटा, इस प्रकार से प्रश्न गा के उत्तर को भी हमने जान लिया। घ देखिए, सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। पहला शब्द है पीछे पीछे, दूसरा शब्द है तगड़ा और तीसरा शब्द है बेटा दहाड़ा। चलिए सही शब्द चुनकर खाली स्थान को भरते हैं। नंबर एक देखिए, अब की बार शेर और जोर से खाली स्थान। तो यहाँ पर हमें सही शब्द चुनकर भरना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बेटा दहाड़ा, द हा में आ की मात्रा, ड़ में आ की मात्रा और ऊपर शिरोरेखा। अब की बार शेर और जोर से दहाड़ा। अब देखिए नंबर दो, आगे आगे खरगोश भागा, खाली स्थान लोमड़ी। यहाँ पर क्या लिखेंगे? यहाँ पर लिखेंगे बेटा पीछे पीछे, प में बड़ी की मात्रा, छ में ए की मात्रा, ऊपर शिरोरेखा, बीच में योजक चिन्ह, फिर पीछे लिखेंगे प में बड़ी ए की मात्रा, छ में एक ही मात्रा और ऊपर शिरोरेखा, पीछे पीछे। आगे आगे खरगोश भागा, पीछे पीछे लोमड़ी। अब तीसरा देखिए, हाथी तो था मोटा और यहाँ का क्या बचा हुआ है? तगड़ा। यहाँ लिख देंगे हम तगड़ा। त, ग, ड़ में आ की मात्रा, ऊपर शिरोरेखा। हाथी तो था मोटा तगड़ा। तो इस प्रकार से देखिए बेटा, हमने सही शब्द चुनकर खाली स्थान को भी भर दिया। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न देखिए बेटा, दिया गया है सही या गलत का निशान लगाइए। आपको यहाँ दिए गए वाक्यों को पढ़ना है और सही पर सही तथा गलत वाक्य पर गलत का निशान लगाना है। पहला देखिए, खरगोश पेड़ के नीचे सो रहा था, तो इसका सही का निशान हम लगा देंगे क्योंकि खरगोश पेड़ के नीचे सो रहा था, ये वाक्य सही है। दूसरा देखिए, अचानक जोर से आवाज हुई ठाए, तो नहीं, ये वाक्य गलत है, तो हम इस पर गलत का निशान लगा देंगे इस बॉक्स के अंदर। ठीक है। तीसरा देखिए, हाथी ने सिर हिलाया और बोला, मुझे तो लोमड़ी ने बताया है। तो नहीं बेटा, ये गलत वाक्य है, इस पर हम गलत का निशान लगा देंगे। चौथा देखिए, हाथी ने तीनों को भागते हुए देखा, तो इस पर हम सही का निशान लगा देंगे। हाथी ने तीनों को भागते हुए देखा था। पांचवा देखिए, आसमान गिरा था इसलिए खरगोश डर गया। ऐसा क्या हुआ था कि खरगोश ने देखा था कि आसमान गिरा हुआ है इसलिए खरगोश डर गया? ऐसा हुआ नहीं था, लेकिन खरगोश ने ये सोचा था कि आसमान गिरा है था इसलिए खरगोश डर गया है, है ना। तो इस पर हम सही का निशान लगा देते हैं क्योंकि खरगोश ने ऐसा सोचा कि आसमान गिरा है और वह डर गया। तो इस प्रकार से हमने इस प्रश्न के उत्तर को भी कर लिया। अब चलिए भाषा की बात। क, एक के अनेक शब्द लिखिए। देखिए बेटा, पहला शब्द दिया गया है फल, और फल का अनेक शब्द बना फलों।
फलों, फल, फलों। तो दूसरा शब्द है पेड़। तो पेड़ का अनेक शब्द क्या बन जाएगा? पेड़ों। प में एक ही मात्रा, ड़ में ओ की मात्रा के साथ में बिंदु और ऊपर शिरोरेखा, पेड़ों। तीसरा है शेर। शेर का अनेक शब्द क्या बन जाएगा बेटा? शेरों। श में एक ही मात्रा, र में ओ की मात्रा के साथ में बिंदु और शिरोरेखा। शेरों। फल, फलों, पेड़, पेड़ों, शेर, शेरों। अब चौथा देखिए, आँख। आँख का अनेक शब्द बनाना है हमें। लिखेंगे आ और ख में ओ की मात्रा के साथ में बिंदु और ऊपर शिरोरेखा। आँख, आँखों। नंबर पाँच देखिए, फूल। फूल का क्या बन जाएगा? फूलों। फू, ला में ओ की मात्रा के साथ में बिंदु और ऊपर शिरोरेखा। फूलों। नल, नलों। न, ल में ओ की मात्रा के साथ में बिंदु और ऊपर शिरोरेखा। तो इस प्रकार से देखिए बेटा, हमने एक के अनेक शब्द लिख लिए। पर पढ़ते हैं, फल, फलों, पेड़, पेड़ों, शेर, शेरों, आँख, आँखों, फूल, फूलों, नल, नलों। तो इस प्रकार बेटा यहाँ दिए गए एक शब्द के हमने अनेक शब्द लिख लिए। अब बेटा आज का गृह कार्य। प्यारे बच्चों, आज मैंने आपको गृह कार्य दिया है कि अभिव्यक्ति हिंदी पाठ्य पुस्तक पाठ तीन आसमान गिरा से संबंधित अभ्यास कार्य को पुस्तक में करो। बेटा आपको पाठ तीन में दिए गए अभ्यास कार्य को सुंदर लेख में समझकर पूरा करना। चलिए बच्चों, चर्चा करते हैं अब व्याख्यान संख्या एक में दिए गए गृह कार्य की। प्यारे बच्चों, मैंने आपको गृह कार्य दिया गया था कि अभिव्यक्ति हिंदी पाठ्य पुस्तक में पाठ तीन आसमान गिरा से संबंधित कठिन शब्द शब्द अर्थ कॉपी में लिखो। बेटा आपने इस कार्य को अपनी कॉपी में कर लिया होगा। चलिए एक बार इसकी भी दोहराई कर लेते हैं। पाठ तीन, आसमान गिरा, कठिन शब्द। नंबर एक, अचानक। नंबर दो, चौक। नंबर तीन, वहाँ। नंबर चार, खरगोश। नंबर पाँच, लोमड़ी। नंबर छः, सोचा। नंबर सात, हफ्ता। नंबर आठ, आवाज़। नंबर नौ, भालू। नंबर दस, तगड़ा। नंबर ग्यारह, डील डॉल। नंबर बारह, दहाड़ा।
नंबर तेरह, गिरते। नंबर चौदह, हिलाया। नंबर पंद्रह, डांटते। नंबर सोलह, शर्म। नंबर सत्रह, अफवाह। नंबर अट्ठारह, सच्चाई। तो बेटा इस प्रकार से आपने कठिन शब्दों को अपनी कॉपी में लिख लिया होगा। चलिए अब शब्दार्थ की भी दोहराई कर लेते हैं। शब्दार्थ, शब्द अर्थ। नंबर एक, हाफना। हाफना का अर्थ है बेटा सांस फूलना। नंबर दो, टोका। टोका का अर्थ है रोक कर पूछना। नंबर तीन, तगड़ा। तगड़ा का अर्थ है बेटा ज़्यादा वज़न वाला। तगड़ा का अर्थ है ज़्यादा वज़न वाला। नंबर चार देखिए, दहाड़ा। दहाड़ा का अर्थ है गर्जा। दहाड़ा का अर्थ है गर्जा। नंबर पाँच देखिए, आसमान। आसमान का अर्थ है बेटा नभ। आसमान का क्या अर्थ है? नभ। नंबर छः, शर्म। शर्म का अर्थ है लज्जा। शर्म का अर्थ है लज्जा। तो इस प्रकार से बेटा हमने शब्दार्थ की भी दोहराई कर ली। आशा है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।